दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बिना सीमेंट के taj mahal कैसे बना? जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि आजकल ब्रिज, बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें या कोई भी मॉन्यूमेंट्स हो वो सीमेंट से ही बनाया जाता है। लेकिन दोस्तों taj mahal बिना सीमेंट का बना है। आखिर कैसे, ये किस चीज़ का बना है कि इतने सालों से, यानी करीबन साढ़े तीन सौ सालों से वैसा का वैसा ही खड़ा है। और इसने कितने भूकंप, कितनी नेचुरल डिजास्टर यानी आपदाएं झेली हैं, उन्हें शायद हम बयां भी नहीं कर सकते। और दोस्तों जब ये taj mahal बनाया जा रहा था तो उस समय इसकी लागत क्या आई होगी, कितने लेबर्स काम कर रहे होते हैं, और ये यमुना नदी के किनारे ही क्यों बनाया गया, और taj mahal में आज तक लाइट्स क्यों नहीं लगाई गई। जानेंगे इन सभी सवालों का जवाब। दोस्तों आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। दोस्तों हर साल लाखों की संख्या में लोग taj mahal को देखने आते हैं। जैसा कि आप taj mahal के इतिहास के बारे में जानते हैं कि shah jahan ने मुमताज़ के याद में इस taj mahal को बनाया था और ये taj mahal उत्तर प्रदेश के आगरा ज़िले में स्थित है। लेकिन दोस्तों हमारा सवाल है कि ये बिना सीमेंट के taj mahal आखिर खड़ा कैसे हो गया, जबकि सीमेंट का आविष्कार तो 1824 में जोसेफ एस्पदिन के द्वारा हुआ था और ये इंग्लैंड में रहते थे और इन्होंने ही सबसे पहले सीमेंट की फैक्ट्री यानी कंपनी बनाई थी और जिसका नाम था पोर्टलैंड सीमेंट। और taj mahal का कंस्ट्रक्शन 1631 में शुरू हुआ था, जबकि दो शताब्दी पहले। तो आखिर इसे बनाया कैसे गया होगा और उस समय के कारीगरों ने सीमेंट के बदले क्या यूज किया होगा, चलिए जानते हैं। उस समय के कारीगरों ने taj mahal को बनाने के लिए एक खास तरह का सीक्रेट पेस्ट बनाया था जो सीमेंट की तरह ही काफ़ी मजबूत था। चलिए उसको आगे हम बताते हैं। और taj mahal को बनाने में बेशकीमती पत्थर यूज किए गए थे जो थे कैकीब, येमेनाइट, फिरोजा, लाजवार्ड, मूंगा, सुलेमानी, लसानिया, तामरा, यसाब। ये सब पत्थर यूज किए गए थे जो काफ़ी दुर्लभ थे और इन्हें और ये उस समय Russia, Rajasthan, Uzbekistan, Iran, Israel इत्यादि देशों से मंगाए गए थे। और taj mahal को बनाने में अल्ट्रा स्टोन भी यूज किए गए थे, जैसे कि तिलाई, पाइजार, अजूबा, नाखौड़ पत्थर यूज किए गए थे। ये इतने दुर्लभ पत्थर थे कि पता नहीं shah jahan ने इसे कहाँ से लाए थे। अब बात करते हैं उस सीक्रेट पेस्ट की जो taj mahal में यूज किया गया था। उस पेस्ट को बनाने में गुड़, बतासा, कीवी का पानी और भी बहुत सारी चीज़ें डालकर बनाई गई थी जो सीमेंट से भी कहीं ज़्यादा मजबूत थी। दोस्तों जहां बुर्ज खलीफा की नींव को बनाने में स्टील रॉड्स का इस्तेमाल किया गया था, जबकि taj mahal को बनाने में लकड़ियों का इस्तेमाल किया गया था। दोस्तों कहीं आप ये तो नहीं सोच रहे कि लकड़ी का नींव 370 सालों से कैसे चलती चली आ रही। इसमें सबसे बड़ा रोल यमुना नदी का है। यमुना नदी सिर्फ इसे बेहतर लुक ही नहीं, बल्कि अगर यमुना नदी न हो तो ये taj mahal गिर भी जाएगा।
दरअसल दोस्तों, उस समय के कारीगरों ने taj mahal को बनाने में कुछ ऐसी लकड़ियों का इस्तेमाल किया गया था जो पानी के नमी से काफ़ी मजबूत हो जाती हैं और वो अभी तक मजबूत ही हैं, जबकि दूसरी लकड़ियां पानी में ख़राब हो जाएंगी और इसी वजह से taj mahal आज तक एकदम सही सलामत खड़ा है। इसमें यमुना नदी का बहुत बड़ा हाथ है। अगर यमुना नदी सूख गई तो taj mahal भी खड़ा नहीं रह पाएगा। दोस्तों, आपने देखा होगा कि taj mahal के जो चारों मीनार हैं वो एक दूसरे से परपेंडिकुलर खड़े नहीं हैं। कहने का मतलब यह है कि ये एकदम सीधे खड़े नहीं हैं, हल्का झुके हुए हैं। ऐसा इसलिए किया गया था कि अगर कभी भविष्य में भूकंप आता है तो ये जो चारों मीनार हैं ये taj mahal पर न गिर के बाहरी साइड गिर जाएंगे, जिससे taj mahal को कुछ भी नहीं होगा। और मीनारों के गिरने के बाद मतलब taj mahal को कोई क्षति न पहुंचे और taj mahal सही सलामत बच जाए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि taj mahal को बनाने में उस समय कितना खर्च आया होगा। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उस समय एक रुपए की कीमत भी कहीं बहुत ज़्यादा थी, तो उस समय जब उस समय चीज़ को अगर आज की तुलना में कंपेयर करें तो हमें इस taj mahal को बनाने में आठ हज़ार से दस हज़ार करोड़ रुपए का खर्च आएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि taj mahal में लाइट्स क्यों नहीं लगाई गई, इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि taj mahal पे लाइट्स इसलिए नहीं लगाई गई क्योंकि taj mahal जो बना है वो सफ़ेद संगमरमर का बना है और वो बहुत ही ज़्यादा लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। अगर इसमें लाइट लगा दी जाती है तो ये लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा और रात में कीड़े मकोड़े आकर मतलब इस पर बैठेंगे और वो जो उसके पत्थर लगाए गए हैं संगमरमर को उसको क्षति पहुंचाएंगे, इसलिए लाइट्स नहीं लगाई गई हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।